भट्ट साहब, रतलाम में एक वकील की सड़क पे चलती बाइक पर मौत हो गई थी। वकील थे, वकीलों में इस बात को नाराज़गी थी। क्या एक्शन लिया वकील लोगों ने कुछ?
जिला अभिभाषक संघ के पूर्व अध्यक्ष श्री संजय जी पवार और हम सभी का यह दायित्व है कि हमारे किसी भी सदस्य की किसी भी प्रकार से यदि दर्दनाक मौत हो तो ऐसे दोषियों को अपने अंजाम तक पहुंचाएँ। इस उद्देश्य से संजय जी पवार के द्वारा एक परिवाद जिला न्यायाधीश महोदय के समक्ष प्रस्तुत की गई, जिसे जिला न्यायाधीश महोदय के द्वारा प्रथम श्रेणी न्यायिक दंडाधिकारी महोदय के समक्ष आवश्यक कार्यवाही हेतु प्रतिप्रेषित किया गया, जिसमें माननीय प्रथम प्रथम श्रेणी न्यायिक दंडाधिकारी कपिल जी वर्मा साहब के द्वारा दिनांक 10 पाँच 2021 को यह आदेश पारित किया आ, किया गया कि पुलिस अधीक्षक महोदय दंड प्रक्रिया संहिता की धारा एक सौ छप्पन तीन के तहत इस मामले का अनुसंधान करें और उपरोक्त धारा के प्रावधान के अंतर्गत कार्रवाई कर 25 पाँच 2021 को अपना प्रतिवेदन प्रस्तुत करें।
अच्छा, जो जो, जो धारा बताइए, इसमें अनुसंधान करने के लिए पहले क्या एफआईआर करना जरूरी है या एफआईआर करना जरूरी है? तो अगर एफआईआर होगी तो किन किन के खिलाफ होगी? कोई नाम दिए क्या आप लोगों ने?
नहीं, ये ये अभियोजन का काम है, परंतु कानून ये कहता है कि कोई भी अनुसंधान बिना अपराध अपराध के पंजीबद्ध किए नहीं प्रारंभ किया जा सकता। एक सौ छप्पन तीन में यही व्यवस्था दी गई है कि यदि कोई न्यायिक मजिस्ट्रेट अनुसंधान किए जाने हेतु आदेश आदेशित करता है तो अभियोजन का यह दायित्व है कि उसके संबंध में अपराध पंजीबद्ध करने के बाद अनुसंधान करे और यदि कोई अपराध पाया जाता है तो अभियोग पत्र प्रस्तुत करे और यदि अपराध नहीं पाया जाता है तो प्रतिवेदन प्रस्तुत कर खात्मा प्रस्तुत करे।
अच्छा, तो परिवार में ये वकील साहब वकील साहब की मौत के लिए किनको जिम्मेदार ठहराया गया था?
हमारे हमने जो मुख्य रूप से जो जिम्मेदार ठहराया गया है उसमें मेडिकल कॉलेज के डीन जितेंद्र गुप्ता और दूसरा डॉक्टर राजेश शर्मा, इनको मुख्य रूप से जिम्मेदार ठहराया गया क्योंकि दोनों की डेली पर सुरेश डांगर इलाज के लिए पहुँचा था और वहाँ इंतज़ार करने के बाद उसका इलाज नहीं किया गया।
इनके खिलाफ जांच करना है।
मेडिकल कॉलेज में बेड खाली थे, राजेश शर्मा साहब के यहाँ बेड खाली थे, क्योंकि मेडिकल कॉलेज में विधायक महोदय के द्वारा सत्तर ऑक्सीजन कंसनट्रेटर देकर साठ कंसनट्रेटर साठ बेड का हॉस्पिटल का उद्घाटन किया जा रहा था बारह बजे और बारह लगभग डेढ़ बजे तक वो उनके वहाँ मेडिकल कॉलेज की डेली पर बैठा रहा वो।
अच्छा, इसमें कलेक्टर या सीएमएचओ की भूमिका भी कोई निर्धारित की है?
चूँकि ये ज़िले के अधिकारी हैं, इनका ज़िले के प्रत्येक कार्यों के प्रति दायित्व होता है और इनने अपने दायित्वों का निर्वाह नहीं किया और समय पर इनको सूचना भी प्रेषित की गई और सूचना प्रेषित किए जाने के बावजूद भी सुरेश डांगर का इलाज में हेतु भर्ती नहीं किया सका, जा, जा सका।
तो कौन है ये दोनों अधिकारी? क्या?
शिराली जैन मैडम गोपाल चंद जी डांड साहब और जितेंद्र गुप्ता, प्रभाकर जी नारावरे।
अच्छा। अच्छा तो ये जांच रिपोर्ट के बाद क्या लगता है आप लोगों को कि पुलिस सही कार्रवाई करेगी?
पुलिस कार्रवाई हम हम तो ये, ये हमारा तो विचार यही रहेगा कि पुलिस कार्रवाई करेगी, नहीं तो यह आपराधिक परिवाद न्यायालय में प्रस्तुत कर दी गई है।
हाँ।
चूँकि यदि जिस प्रकार से समाचार पत्रों में समाचार प्रकाशित हुए और हमारी ओर से जो कार्रवाई की गई, पुलिस को स्वयं संज्ञान लेकर कार्रवाई प्रारंभ कर देना थी, उनके द्वारा नहीं की गई, ये इसलिए परिवाद प्रस्तुत की की गई है। और यदि पुलिस के द्वारा सही कार्रवाई नहीं की गई तो इस परिवाद में संजय जी पवार और अन्य साक्षीगण के बयान कराकर इस परिवाद में जो भी दोषी होगा उसको अंतिम छोर तक दंडित किए जाने की कार्रवाई की जाएगी।